तो आज मैंने सोचा कि चलो बहुत दिन से मेरा मन कर रहा था कि मैं ना समोसा बनाऊँ घर पे ही, बट मौका ही नहीं मिल पा रहा था तो मैंने सोचा कि चलो आज तो बना ही लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने मैदा में अजवाइन, मंगरेला, नमक ये सब डाल के और उसके बाद जो मोयन होता है ना, एक एक चम्मच मतलब ऑलमोस्ट इतना मोयन डाल दिया। ये घी डाल सकते हैं, आप तेल डाल सकते हैं। उसके बाद ये इधर ये गरम गरम उधर बना दिया। इधर आलू बॉईल करने के लिए मैंने रख दिया था, यहाँ आलू बॉईल हुआ। उसके बाद उसके बाद उसको आलू में सीटी दिया, आलू बॉईल कर लिया। उसके बाद मैं जब जो तेल डाला था ना मोयन, उसको ठंडा हो गया तो उसके बाद मैंने उसको अच्छे से गूंद लिया। बहुत स्टिकी गूंदना नहीं है मैदा को, बट हाँ बहुत कड़ा भी नहीं और बहुत सॉफ्ट भी नहीं, ताकि वो अच्छे से ना उसको बंध जाए अंदर में आलू और फट के बाहर ना निकले। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अच्छे से मैदा को गूंद दें। और यहाँ पे मेरा मैदा गूंद आ गया है, इसको थोड़ा सा रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। इसको ढक के मैंने रख दिया और उसके बाद मैं चली आलू छीलने। आलू बॉयल हो चुका था, आलू छील लिया। आलू छील छील के उसके बाद हम फिलिंग प्रिपेयर करेंगे। फिलिंग प्रिपेयर करने के लिए सबसे पहले आलू आलू तेल में मैंने डाला था हल्का सा हींग और उसके बाद हल्का सा आपको जो पसंद है, आप अगर चाहते हैं जीरा डालना तो जीरा भी डाल सकते हैं, बट राई मैंने यहाँ पे हल्का सा राई डाला था तो मुझे ये वाला टेस्ट अच्छा लगता है। या आप कुछ भी नहीं डाल सकते हैं, ये भी कर सकते हैं, डायरेक्टली आप आलू को डाल दीजिए। तो यहाँ पे आलू फ्राई हो गया। उसके बाद मैंने डाला था इसमें पिरी पिरी मसाला, थोड़ा सा चाट मसाला, नमक और हल्का सा मैंने इसमें डाला था कसूरी मेथी। कसूरी मेथी आपके ऊपर है, आपको मन है तो डालिए, नहीं मन है तो मत डालिए, बट मेरे मेरे मुझे तो अच्छा लगा इसका टेस्ट, तो एक अलग सा फ्लेवर आ गया था पूरे आलू में। तो इधर आलू भी रेडी हो गया। उसके बाद मैंने इसको ठंडा करने के लिए छोड़ दिया था हवा में। और यहाँ पे मैं आटा जो मैदा है उसको कट कर लूँगी इक्वल पीसेस में और इसके बाद इसको बेलना है, ऑब्लॉन्ग मतलब ओवल शेप में इसको बेलना है ताकि इसके बीच बीच में से हम कट करके इसमें आलू भरेंगे। तो यहाँ पे ये कट कर लिया है। इसके बाद इसको अच्छे से बेलना है और एक लंबाई में बेलना है। तो ये देखिए जिस तरह से मैं यहाँ पे बेल रही हूँ उसी तरह से बेलिए। और उसके बाद मैंने चाकू की मदद से ना बीच में से कट कर लिया है। तो और उसके साथ साथ आप इधर देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा पानी भी रखा है, तो पानी से ना हम लोग उसको एंड्स को सील करेंगे। तो यहाँ पे ऐसे कट कर लिया, अब इसको फोल्ड करेंगे, एक ट्रायंगल शेप देंगे, फोल्ड करेंगे और उसके बाद इसको ट्रायंगल शेप दे के हम इसमें आलू भरेंगे। तो ये वाला प्रोसेस ना थोड़ा सा ज़रूरी है, थोड़ा अच्छा से ध्यान से करें और अच्छे से इसको सील करें, नहीं तो जब तेल में डालेंगे ना तो हो सकता है आलू फट के निकल जाए और पूरा तेल आपका बर्बाद हो जाए। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप इसको सील अच्छा से करें। और देखिए इस तरह से नीचे से भी हल्का सा आ, हाथों से उसको सील कर देना है। और देखिए मैंने छोटा सा समोसा, क्यूट सा समोसा रेडी हो गया है। और इस तरह से सारा रेडी कर लिया था मैंने। उसके बाद एक एक करके छाना। छानने का प्रोसेस भी थोड़ा लंबा होता है क्योंकि <laughs> इसको डीप फ्राई मतलब छान, अंदर तक छानना होता है ना, ताकि ऊपर से तो कड़ा हो जाएगा, मान लीजिए अंदर कच्चा रह गया, तो इसीलिए पूरी अच्छी तरीके से इसको धीरे धीरे फ्राई करना होता है। तो मैंने दो दो करके डाला था क्योंकि यहाँ पे छोटा सा मेरा कढ़ाई था। आप हो सके तो बड़ा कढ़ाई में लेके चार चार भी डाल सकते हैं। तो मैं धीरे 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 इसको तल रही थी और अच्छा बना था टेस्ट, सबको बहुत पसंद आया। और आपको मेरी रेसिपी अगर पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब भी कर ले।
Bye guys, take care, lots of love.